हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा Google search console site verification के बारे में। Google search console क्या होता है, इसके क्या benefits हैं और जो गूगल की प्रॉपर्टी टाइप हैं, डोमेन और यूआरएल प्रीफिक्स, दोनों में क्या डिफरेंस है। इसके साथ ही आप Google Search Console के अंदर अपनी वेबसाइट को ईजिली कैसे कॉन्फ़िगर या फिर कैसे वेरीफाई कर सकते हैं, वो मैं आपको प्रैक्टिकल इस वीडियो में दिखाऊंगा। इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सही और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Google Search Console या फिर Google Webmaster Tool क्या है। Google Webmaster Tool आपकी वेबसाइट के सर्च रिजल्ट डाटा को मॉनिटर करने के लिए यूज़ होता है। अगर मैं इसके benefits की बात करूं तो जो सबसे पहला बेनिफिट है, आप अपनी वेबसाइट का sitemap यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं और उसको crawl और इंडेक्स होने के लिए यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जो दूसरा बेनिफिट है वो है आप अपनी वेबसाइट से रिलेटेड जो इंडेक्सिंग इश्यूज हैं उनको यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट के कंटेंट को दोबारा इंडेक्स होने के लिए सबमिट कर सकते हैं। अगर मैं तीसरे बेनिफिट की बात करूं तो आप इसके अंदर आप अपनी वेबसाइट के traffic का डाटा देख सकते हैं, जैसे कि ranking keywords, ranking page और impression, clicks और रैंकिंग पोजीशन। अब बात करते हैं चौथे बेनिफिट की। चौथा बेनिफिट है आप Google Search Console के अंदर schema data, AMP, mobile usability और ऐसे ही दूसरे सर्च फीचर्स से रिलेटेड इश्यूज को फाइंड आउट कर सकते हैं और ट्रबल शूट कर सकते हैं। लास्ट और जो पांचवा बेनिफिट है वो है कि आप अपनी वेबसाइट के इंडेक्सिंग, स्पैम और जो अदर इश्यूज हैं आपकी वेबसाइट से रिलेटेड उनको एनकाउंटर कर सकते हैं और उनकी जो अलर्ट है वो आपको Search Console के अंदर मिलेगी। अब बात करते हैं Google Search Console के अंदर टू टाइप है प्रॉपर्टी के, डोमेन और यूआरएल प्रीफिक्स, दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है, और उसके बाद हम बात करेंगे कि आप अपनी वेबसाइट को कैसे वेरीफाई करवा सकते हैं। जो पहला डोमेन टाइप है वो है डोमेन और दूसरा है यूआरएल प्रीफिक्स। पहले जो प्रॉपर्टी ऐड होती थी वो सिर्फ यूआरएल प्रीफिक्स से होती थी, लेकिन काफ़ी टाइम से गूगल ने डोमेन का जो न्यू फीचर है ये भी यहाँ पे ऐड कर दिया है। अगर मैं इनके डिफरेंस की बात करूं तो डोमेन के अंदर जैसा कि आप आइकन से देख सकते हैं, यहाँ पे आपके अगर आप डोमेन को वेरीफाई करवाते हैं तो इसके अंडर में जो सब डोमेन्स हैं वो भी आपकी यहाँ पे ऐड हो जाएंगी। अगर सिमिलर हम यूआरएल प्रीफिक्स में देखें तो यहाँ पे आपको सिर्फ जो यूआरएल आप एंटर करेंगे, जैसे कि मान लो मैं यूआरएल के अंदर एंटर करता हूँ H T T P S demo dot Parvinder dot in, तो आपका सिर्फ यही यूआरएल वेरीफाई होगा। अब दूसरे अगर डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको जो भी प्रोटोकॉल है आपके जैसे, जैसे कि एच टी टी पी या फिर एच टी टी पी एस, आपके यहाँ पे जो डोमेन वाले के अंदर सारे वेरीफाई हो जाएंगे और उन सभी से रिलेटेड डाटा आपको Google Search Console के अंदर अपीयर होगा। लेकिन अगर यूआरएल प्रीफिक्स की बात करें तो जो भी आप स्पेसिफाइड प्रोटोकॉल यहाँ पे डालेंगे, जैसे कि आपने विदाउट एच टी टी पी एस डाला या फिर एच टी टी पी एस के साथ में डाला, सेम वही यूआरएल यहाँ पे ऐड करेगा। अब अगर लास्ट फीचर की बात करें तो जो डोमेन के अंदर है उसके अंदर आप सिर्फ डीएनएस मेथड से वेरीफाई कर सकते हैं और यूआरएल प्रीफिक्स के अंदर आपको मल्टीपल मेथड्स वेरीफाई करने के लिए अवेलेबल हैं, जैसे कि आप गूगल एनालिटिक्स से वेरीफाई कर सकते हैं, गूगल टैग मैनेजर से, या फिर आप अपनी वेबसाइट के ऊपर एचटीएमएल टैग अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप डीएनएस का जो मेथड है वो भी इसके अंदर अवेलेबल है। चलिए यहाँ पे मैं आपको दो वेबसाइट वेरीफाई करके दिखाऊंगा, परविंदर डॉट इन और दूसरी जो मेरी वेबसाइट है demo dot Parvinder dot in. यहाँ पे दोनों मेथड से मैं आपको वेरीफाई करके दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं डोमेन वेरिफिकेशन से। तो डोमेन वेरिफिकेशन के लिए हमें यहाँ पे अपना जो डोमेन है वो ऐड करना है। जो डोमेन वेरिफिकेशन का मेथड है वो है हमें डीएनएस वेरिफिकेशन, यानी कि डोमेन नेम सर्वर वेरिफिकेशन से हमें इसको वेरीफाई करना है। और यहाँ पर मैं कंटिन्यू के ऊपर click करता हूँ। ये वेरीफाई के लिए हमारी वेबसाइट को चेक करेगा और इसको मिला हमारी जो वेबसाइट है वो अभी वेरीफाई नहीं है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे इसने एक टी एक्स टी रिकॉर्ड दिया है, इसको हमें कॉपी करना है और जो अपनी वेबसाइट के डीएनएस रिकॉर्ड्स हैं उनके अंदर इसको ऐड करना है। इसके लिए हम अपनी जो होस्टिंग है वहाँ पे चलेंगे। आपकी जहाँ से भी आपने होस्टिंग परचेज की है आपको वहाँ के ऊपर आना है। अब मैंने होस्टिंगर से परचेज किया है, मेरी होस्टिंग है, तो यहाँ पे आपको ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देगा। आपका जो भी होस्टिंग प्रोवाइडर है उसके लिए आपको कुछ ऐसा ही सिमिलर डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पे आपको कंट्रोल एफ भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन फाइंड आउट करना है डीएनएस जोन एडिटर या फिर जोन एडिटर, इसके ऊपर आपको click करना है। जैसे ही आप click करेंगे तो आप जो अपनी वेबसाइट है उसको चेक करना मत भूलिएगा और यहाँ पे हमारे सामने ऐड रिकॉर्ड करने का ऑप्शन अवेलेबल होगा। ऐसे ही जो आपका होस्टिंग प्रोवाइडर है उसके अंदर भी आपको कुछ सिमिलर ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो हमारा रिकॉर्ड टाइप है वो है, अगर आप इसके अंदर यहाँ पे देखेंगे तो ये हमारा रिकॉर्ड टाइप है टी एक्स टी रिकॉर्ड। इसको हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है अपनी होस्टिंग के अंदर। उसके बाद में आपको नेम के अंदर आपकी वेबसाइट का नेम यूआरएल यहाँ पे ऐड करना है और टी एक्स टी वैल्यू के अंदर जो अभी हमने कॉपी किया है उसको डालना है और ऐड रिकॉर्ड के ऊपर click करना है। अब हमारा जो डीएनएस रिकॉर्ड है, जो टी एक्स टी रिकॉर्ड था, वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब मैं फिर से इसके अंदर आता हूँ और वेरीफाई के ऊपर click करता हूँ, लेकिन ये अभी भी वेरीफाई नहीं हुआ क्योंकि इसको अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, इसलिए मैं इसका थोड़ी देर वेट करूंगा। उसके बाद में दोबारा वेरीफाई के लिए click करूंगा और उसके बाद में ये ऐड हो जाएगा। देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इसको अपडेट होने में कुछ टाइम लग सकता है, कुछ घंटे भी लग सकते हैं या फिर एक दिन भी लग सकता है, लेकिन मोस्टली केसेस में इतना टाइम नहीं लगता। अब मैंने जब तीन घंटे के बाद इसको चेक किया तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये एक एरर शो कर रहा है कि अभी तक जो डीएनएस टेक्स्ट रिकॉर्ड है वो अभी चेंज नहीं हुआ है। इसलिए आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, जो एरर आता है उसको आप अच्छे से रीड कीजिए, तभी आप उसको सोल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो हमारा एरर है वो मैंने फाइंड आउट किया तो पता चला कि होस्टिंग के अंदर तो मैंने डीएनएस चेंज कर दिए, लेकिन मैं क्लाउडफ्लेयर यूज़ कर रहा था। क्लाउडफ्लेयर जैसी कोई ऐप या फिर जो वेबसाइट है जिसका आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर आपको अपडेट करना अपना जो डीएनएस है वो ज़रूरी है। इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और अगर मैं क्लाउडफ्लेयर के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पे ये ऑलरेडी ये देखिए ये यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसको मैं एडिट करके और जो है गूगल साइट वेरिफिकेशन का कोड ऐड कर दिया यहाँ पर, उसको सेव करता हूँ। अगर आप नॉर्मल होस्टिंग यूज़ कर रहे हैं तो वो भी एनएफ है, उसके लिए आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मैंने जैसे ही वेरिफिकेशन के ऊपर click किया तो आप देख सकते हैं ये वेरीफाई हो चुकी है। अब हम दूसरा मेथड ट्राई करते हैं। दूसरे मेथड के अंदर मैं अपनी सब डोमेन का यूज़ करूँगा और इसको जैसे ही मैं अपनी सब डोमेन ऐड करता हूँ और कंटिन्यू के ऊपर click करता हूँ, यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट को भी ऐड कर सकते हैं, जो भी यूआरएल आपका प्रीफिक्स है एच या फिर एच के साथ में। और यहाँ पे मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ। यहाँ पे हमारे पास पांच ऑप्शन अवेलेबल है। एच टी एम एल फाइल का यूज़ करके हम अपलोड कर सकते हैं, एच टी एम एल टैग का यूज़ करके, Google analytic, Google tag manager और डोमेन नेम प्रोवाइडर जो अभी हमने पहले देखा था। तो यहाँ पे मैं आपको दो तीन मेथड बताऊंगा। जो सबसे आसान मेथड है वो है हमारा गूगल एनालिटिक्स के थ्रू। आपको गूगल एनालिटिक है वो अपनी वेबसाइट के अंदर ऐड करना है। और जो दूसरा आसान तरीका है वो है एच टी एम एल टैग। ये जो टैग है ये आपको अपनी वेबसाइट के हेडर के अंदर पेस्ट करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर click करते हैं आपको कोड मिलेगा और हेड के अंदर आपको इसे कॉपी करना है और पेस्ट करना है। अगर आप वर्डप्रेस वेबसाइट यूज़ करते हैं तो आप एक बहुत ही अच्छी प्लगइन है इंसर्ट हेडर फुटर, इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसकी सेटिंग्स के अंदर आएंगे तो आपको हेडर के अंदर कोड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने गूगल एनालिटिक का जो कोड है वो ऑलरेडी ऐड कर रखा है। ऐसे ही आप अगर आपको नहीं पता गूगल एनालिटिक कैसे ऐड करते हैं तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद में आपको वेरीफाई के ऊपर click करना। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको सेम अकाउंट से गूगल एनालिटिक के अंदर आपको जो कोड है वो ऐड करना है और सेम आईडी से आपको यहाँ पे Google Search Console के अंदर आपकी वेबसाइट को वेरीफाई करना है। गूगल एनालिटिक की तरह ही जो एच टी एम एल टैग है उसको भी आप अपने हेडर के अंदर पेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे हेडर के अंदर यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और उसके बाद में इसको सेव करता हूँ। अब मैं वापस अपने Google Search Console के अकाउंट के अंदर आता हूँ और वेरीफाई के ऊपर click करता हूँ। ये देखिए, ये जो हमारी वेबसाइट है ये वेरीफाई हो चुकी है। ऐसे ही जो दूसरे मेथड्स हैं उनके लिए भी मैंने अलग-अलग वीडियोस बना रखी हैं, वो वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी या फिर जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई भी सजेशन या सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।